हे दोस्तों वेलकम बेक तो आज से हम कमपास सर्विंग पढ़ना इस्टार्ट करेंगे तो आज के इस उड़ी में एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन समझेंगे कमपास सर्विंग से रिलेटेड कि क्या होती है वो क्यू यूज की जाती है उसमें कौनकुल से टाइप के कमपास यूज होती है ये सारी बेसिक चीज़े हम आज के इस उड़ी में सीखेंगे जो कमपास सर्विंग से रिलेटेड होंगे तो सबसे पहले हम समझेते कि कमपास सर्विंग होती गया है तो इसके पेले हमने सीखा chain surveying के बारे में तो chain surveying में होता क्या था only हम linear measurement ही ले सकते थे लेकिन compass surveying में क्या होता है compass surveying में हम linear measurement तो ले ही सकते है इसके अलावा हम इसमें angular measurement भी ले सकते है तो यही compass surveying ही होए तो compass surveying को हम समझ देते compass surveying is an important branch of surveying which is usually adopted in determining the position of an object both by angular and linear measurement तो compass surveying अगर आप से कोई पूछता है तो आप उसे कैसे define करोगे कि compass surveying की एक बहुत जादा important branch है उसे इसलिए adopt किया गया है थाकि हम किसी भी object की position बता सके उसके angular और linear measurement के साथ अब इसमें यह दोनों measurement हम कैसे लेंगे वह भी हम आगे देखते here angular measurements are taken using a compass and linear measurements are determined using chain और tape तो जो हमारे angular measurement होंगे उसका हम measurement किस की हल्प से करेंगे compass की हल्प से और जो हमारे linear measurement होंगे उसे हम कीश से determine करेंगे chain और tape की हल्प से तो इसमें हम क्या करते है compass नाम के instrument को हम Use करते इसलिए इस Surveying को हम क्या बोलते है Compass Surveying क्योंकि इसमें हम Angle भी Measurement करते है और Angle किस से Measurement करेंगे हम Compass की हल से इसलिए इस Type की Surveying को हम क्या बोलेंगे Compass Surveying बोलेंगे अब Compass Surveying QI Use में उसके क्या Priorities होती है वो भी हम समझ लेते है तो कई बार ऐसा होगा जो हमारा Surveying एरिया होगा वो बहुत ज़्यादा बड़ा होगा जैसे हमारे Coaster Areas होगए इस Type के अगर हमारे कोई Area आता है तो वहाँ पर क्या होता है Chain Surveying करने में थोड़े difficulty आती है तो उस Type के हम क्या करेंगे वहाँ पर Compass Surveying का हम यूज़ कर सकते है तो इस Type के बड़े Area का Surveying करने के लिए हमें क्या मिला? Compass Surveying मिला Second, if the Area is crowded with many details and has many obstacles for conducting Chain Surveying as triangulation become impossible तो अगर हमारा कोई Survey Area है जहाँ पर भो ज़्यादा crowd है और भो ज़्यादा obstacles है तो वहाँ पर Triangulation क्या हो जाएगा? Impossible हो जाएगा क्योंकि Chain Surveying का main principle क्या होता है? Triangulation होता है अब वहाँ पर जब Triangulation impossible हो जाएगा तो वहाँ पर हम Chain Surveying का use नहीं कर सकते तो वहाँ पर हमें कौन से Type की Surveying यूज़ करने पड़ेगी? Compass Surveying का हमें यूज़ करना पड़ेगा अगर जो हमारा Surveying है उसके पास specific और limited time है लेकिन उसे जो survey करना है एकदम large scale पर करना है और एकदम detail survey करना है उस area का तो वहाँ पर उस case में को क्या कर सकता है? Compass Surveying का use कर सकता है अब यह सारे important point समझने की वाद हमको लग रहा होगा कि Compass Surveying भो जदा important है इसमें कोई problem नहीं होगी लेकिन नहीं हर Surveying में कुछ ना कुछ limitations होती है तो इसमें भी कुछ इस type की limitation आईगी क्योंकि जो हमारा Compass Surveying है उसका man instrument क्या हो गया? Compass हो गया अब Compass होगा वो किस पर work करता है वो South Pole और North Pole के magnetic field पर ही work करेगा अगर उसमें अगर हमारी जो magnetic field है उसमें कोई problem आती है जिसे हम क्या बोलते है local attraction बोलते है उसकी वैसे क्या होता है जो Compass की magnetic needle होगी वो बराबर proper work नहीं करेगी तो उसमें क्या होगा जो हमारा Compass है वो भी बराबर work नहीं करेगा अजब Compass बराबर work नहीं करेगा तो हमें क्या होंगे angular measurement बराबर नहीं मिलेंगे उसमें कुछ न कुछ error आएगा तो इस type के error भी होते है Compass Surveying के अंदर तो Compass Surveying हम कहां का use करते ये तो आपको समझ में आ गया लेकिन हम कहां use नहीं कर सकते ये भी आपको पता होना चाहिए जहाँ पर magnetic substance बहुत ज़्यादा होंगे जहाँ पर iron और dipodis बहुत ज़्यादा होंगे यहाँ पर metallic या steel structure बहुत ज़्यादा होंगे वहाँ पर हम Compass Surveying का use नहीं कर सकते क्योंकि उससे क्या होगा हमारे magnetic needle में कुछ ना कुछ error आएगा और जो हमारी serving होगी उसमें भी error आएगा तो उन places पे हम Compass Surveying का use नहीं कर सकते अब Compass Surveying का main instrument Compass है तो अब Compass कितने types के होते हैं वह भी हम समझेते तो सबसे first magnetic compass तो magnetic compass में भी कितने सारे type आते हैं वह भी हम देख लेते हैं प्रिज्मेंटिक Compass जिसे लिनेस्टिक Compass भी बोलते हैं Surveying Compass, Liquid Compass, Marine Compass जिसे Card Compass भी बोला जाता है Best Plate Compass या जिसे Orientating Compass भी बोलते हैं Thumb Compass, Solid State Compass या Kibla Compass तो यह सारे main type होते हैं magnetic compass के आप second type का compass हमारे कौन सा आएगा GPS Compass जो GPS पर वर्क करेगा Gyro Compass जो हमारे mobile phone के अंदर आपको देखने मिलता होगा Astro Compass लेकिन हम इतने सारे compass का यूज तो करेंगे नहीं Compass Surveying के अंदर तो main कौन से-कौन से important compass यूज होते हैं Compass Surveying के अंदर उनके name क्या है वो भी हम देख लेते हैं तो सबसे जाद़ आपको Prismatic Compass और Surveying Compass ही देखने मिलेंगे इसके अलावा एक और Compass ही होता है जिसे हम Level Compass बोलते हैं तो main यह तीन type के compass आपको देखने मिलेंगे Surveying के अंदर अब Magnetic Compass क्या होता है उसे भी हम समय लेते है The Magnetic Compass is a compass having magnetized needle in a line with the magnetic pulse of the earth The Magnetic Bearing of a line can be determined by a Magnetic Compass The Bearing can be measured either in the wall bearing system or the quadrant bearing system तो जो Magnetic Compass होता है उसके अंदर क्या होता है Magnetic Needle होती है जो Earth के Magnetic Pulse से जोड़ी होती है अब इससे जो में measurement मिलता है तो जो angular measurement आते हैं उनको क्या बोलते है bearings बोलते है तो इनको भी हम पूरा detail में समझेंगे कि bearings क्या होती है कितने types क्यों होती है तो उनको हम किस में measure करते है उनको हम WBS में या QBS में measure करते है तो ये WBS और QBS क्या होता है वो भी हम आने वाली वीडियो में detail में समझेंगे क्योंकि ये compass serving के एक important parts है क्योंकि इसे में क्या होगा सारा measurement होगा और हम जब इससे related numerical solve करेंगे तो उसमें भी ये भो ज़्यादा important role play करेंगे WCB system और RV system WCB यानि whole circle bearing और quadrant bearing या उसे हम क्या बोलते है reduced bearing भी बोलते है इन दोन topics के उपर में आपको एक separate video के दुरूपरा detail में explain करूँगा next आगे हमारा GPS compass तो GPS compass क्या होगा ऐसा compass जो satellite का use करके हमें location provide करेगा आर्थ के direction या movement हमें provide करेगा तो उस type के compass को हम क्या बोलेंगे GPS compass बोलेंगे तो GPS compass क्या होता है उसे हम detail में समझेते तो जैसा कि मैंने अभी आपको समझा है GPS compass में क्या होगा जो satellite का use करके अर्थ पे कौन से object की क्या location है उसकी direction of movement क्या है जो बताएगा उस type के compass क्या बोलेंगे GPS compass बोलेंगे तो इसमें क्या होगा हमारे पास latitude, longitude के अलावा altitude भी बता चलेगा object का जिससे हम क्या कर सकते है कार्डिनल डारेक्शन केल्कुलेट कर सकते है Next हमारा gyro compass अब gyro compass क्या होता है उसे भी हम समझेते तो जाइरो कमपोस क्या होगा जो जाइरो सकोप जिससे काम करता है वो ही क्या होगा जाइरो कमपोस हो गया तो इसका बेस्ट एक्जामपल है जो हमारे Android phone के अंदर जो आपको compass वाला application दिखने मिलता है उसी भी टाइब की compass को हम क्या बोल सकते है जाइरो कमपोस बोल सकते है तो एस्ट आइगा हमारा एस्ट्रो कमपास एन एस्ट्रो कमपास is a navigational tool to use the position of the various astronomical bodies to determine the direction of true north तो एस्ट्रो कमपास किसको बोलेंगे एस्ट्रो कमपास एसा tool होगा जो वेरियस astronomical bodies की एन जाइरो कमपास are unreliable तो इस थाइब का compass हमारा का यूज होगा polar regions में यूज होगा क्योंकि वहाँ पर क्या होगा magnetic compass और जाइरो कमपास यूज नहीं आ सकते proper way में तो वहाँ पर हम किसका यूज करेंगे एस्ट्रो कमपास का यूज करेंगे यूज एस कमपास में क्या आता है जो हमारा geographical position हाती है उसे latitude और longitude के form में define करता है according to this information it is cited on the astronomical object with a known position to give an extremely accurate reading इस से हमें जो हमारा astronomical object होगा उसकी position पता होगा उसकी हैसरी क्या करेंगा हमें एकदम accurate direction और accurate reading प्रवाइड करेंगा एस्ट्रो कमपास और यह एस्ट्रो कमपास कहां यूज होगा यह हैपको याद रखना है polar regions के अंदर हम कौन सा कमपास के यूज करेंगे एस्ट्रो कमपास का क्योंकि वहाँ पर magnetic compass और gyro compass proper work नहीं कर पाएंगे तो यह सारे compass के time हमने इस वीडियो के अंदर पुरा डिटेल में समझ लिए और compass serving क्या होती है वो भी हमने समझ ली और compass serving कहां का use की जा सकती है और कहां use नहीं की जा सकती यह भी हमने समझ ली अब next वीडियो में हम समझेंगे कि compass serving का principle क्या होता है compass serving कौन से principle पर work करता है तो आज के इस वीडियो में बस एतना ही, आयोब आपको Compass Surviving अच्छे से समझ में आ गई होगी, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो आपके लिए help लेते हो, वीडियो के लाइक करना, साती इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरू शेर करना, जिससे इसके अलावा अगर आप हमाई चैनल पर नहीं तो चैनल को भी जरू सब्स्राइब करना, और सात में बेल का एगन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, जिसमें हम सीखेंगे Principle of Compass Surveying, तो जब तक आप सभी अपना ध्यार रागना, थेंक्यू समाच.